आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुँचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
बात करें यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं आज पैंसठ सौ साठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, पैंसठ सौ निन्यानवे का ही लगा चुका है, ढाई फीसदी की तेजी है। हमने सोयाबीन को अड़सठ सौ के बाद सीधा तिरसठ सौ पर नीचे लुढ़कते हुए देखा था, ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली बनती नजर आई थी। उन निवेशकों ने इस बार मुनाफा वसूली करी थी जिन निवेशकों को पहले सोयाबीन की कीमतों में ऊपरी स्तरों पर या फिर जब निचले स्तर पर वहां पर खरीदारी का मौका नहीं मिला था, इस बार उन्होंने निचले स्तर पर खरीदारी करके ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली की है। लेकिन आज देख रहे हैं कि निचले स्तर पर सोयाबीन में एक बार फिर से खरीदारी निकली है। आपको बता दें कि हाजिर में मजबूत मांग देखने को मिली है सोयाबीन की। सोयाबीन की मजबूत हाजिर मांग के चलते सोयाबीन के सौदों की लेवाली बढ़ी है, जिसकी वजह से आज हम देख रहे हैं सोयाबीन की कीमतों में हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में लगभग ढाई फीसदी की तेजी बनती नजर आई है और लगभग 200 पॉइंट की डेढ़ सौ पॉइंट की तेजी बनती नजर आई है। छियासठ सौ के लेवल्स आज हो सकता है कि वीकली क्लोजिंग होते होते एक बार फिर से देखने को मिल जाए। आपको बता दें कि भारत में सोयाबीन की बुआई के समय किसानों के पास सोयाबीन का बीज उपलब्ध नहीं था। उन्होंने जैसे तैसे सोयाबीन का बुआई महंग सोयाबीन का बीज महंगा खरीद कर बुआई करी, लेकिन फिर उसके बाद पोल्ट्री की लागत ज़्यादा बढ़ गई थी क्योंकि पोल्ट्री में सोयाबीन का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जाता है। फिर पोल्ट्री ने सरकार से गुहार लगाई थी कि कुछ किया जाए, तो फिर इसके रिगार्डिंग सरकार ने सोया डीओसी का विदेश से आयात किया था, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतें कहीं ना कहीं टूटती नजर आई थी और जो भाव था वो MSP से भी नीचे लुढ़क गया था। लेकिन फिर किसानों ने सोयाबीन को धीरे-धीरे स्टॉक करना शुरू कर दिया और स्टॉक करने का ही नतीजा है कि जिसकी वजह से अब सोयाबीन की कीमतों में तेजी बनती नजर आ रही है। दूसरा, विदेशों में भी सोयाबीन की खपत थोड़ी बढ़ी है, सोयाबीन में कुछ तेजी बनती नजर आई थी, जिसकी असर भारतीय तिलहन तेल तिलहन के बाजार पर पड़ता दिखाई दिया था, क्योंकि भारत अपनी खाद्य तेल की खाद्य तेल की पूर्ति के लिए विदेशों पर निर्भर है। तो इसलिए अगर विदेशों में एक पॉइंट की भी कुछ घटबढ़ होती है तो उसका असर भारत में भी देखने को पड़ता, भारत में भी देखने को मिलता है। और इसी का असर हमने सोयाबीन की कीमतों पर पड़ते देखा था, क्योंकि यूएस में मक्का और गेहूं की जो कीमतें हैं वो इतनी बढ़ चुकी हैं कि वहां पर इनके विकल्प के तौर पर सोयाबीन का इस्तेमाल ज़्यादा किया जा रहा था, तो खपत ज़्यादा बढ़ी, इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ा, डिमांड ज़्यादा हुई विदेश में, इसका असर भारतीय सोयाबीन की कीमतों पर भी पड़ता दिखाई दिया था। और अब खबर निकल के सामने आई है इसी बीच कि चाइना का नवंबर का जो आयात है वो अक्टूबर के महीने के मुकाबले इस बार थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है और चाइना को सप्लाई करने वाला और कोई नहीं, साउथ अमेरिका है। साउथ अमेरिका चाइना को सोयाबीन की सप्लाई कर रहा है, अच्छे खासे लेवल पर कर रहा है। चाइना लगातार सोयाबीन का अपना स्टॉक बनाकर चल रहा है। बीच में अमेरिका में हरिकेन देखने को मिला था, तूफान आया था, जिसकी वजह से शिपमेंट में कुछ देरी हुई थी, लेकिन फिर उसके बाद से अमेरिका ने एक बार फिर से शुरू कर दिया है। चाइना फिर से खरीद फरोख्त अमेरिका से सोयाबीन की करने लग गया है। इससे पहले जब शिपमेंट बाधित हुई थी तूफान के चलते अमेरिका में, तो चाइना ने ब्राज़ील की ओर रुख करा था। आपको बता दें कि भारत में भी पोल्ट्री वालों ने फिर से सरकार को चिट्ठी लिखी थी कि सरकार को सोया डीओसी की अवधि की जो टाइम फ्रेम है वो बढ़ा देना चाहिए, लेकिन सरकार ने सोयाबीन किसानों के हित में फैसला लिया है और इसको ना बढ़ाने का फैसला लिया है, क्योंकि अगर सरकार फिर से ऐसा कर देती है तो सोयाबीन किसान को जो फिर से आर्थिक चोट पहुंचेगी। और वैसे भी सोपा के आंकड़ों के अनुसार और सरकारी आंकड़ों के अनुसार सोयाबीन का उत्पादन पहले के मुकाबले इस बार ज़्यादा रह सकता है। सोपा के आंकड़ों के मुताबिक सोयाबीन का जो उत्पादन है इस बार लगभग पिछले साल के मुकाबले 14 से 15 फीसदी अधिक रह सकता है। और फिर सरकार ने भी और किसानों ने का भी यही तर्क है कि जब अपने घरेलू स्तर पर ही इतनी इतना ज़्यादा प्रोडक्शन रहने का अनुमान है तो फिर बाहर से आयात क्यों ही करना, बाहर विदेशियों की विदेशों की ला, विदेशों को क्यों पैसा देना, अपनी भारत के किसानों को पैसा क्यों नहीं दें, भारत के भारत में ही अपने घरों में ही क्यों ना इसकी खरीदारी की जाए। तो इसके मद्देनज़र सरकार ने किसानों के हित में फैसला लिया है और सोया डीओसी के आयात की जो मांग करी थी पोल्ट्री, उसको हरी झंडी इस बार नहीं दी है। और दूसरा, आगे चुनाव भी है और सरकार ने हाल ही में कृषि कानून वापस लिए हैं, तो सबके मद्देनज़र अभी किसानों के हित में ही फैसला देखने को मिलता रहेगा। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में तेजी को तेजी में देखने को मिलता रहेगा। दूसरा, अगर बात करूं अगर वायदा बाजारों की, तो वायदा बाजारों में भी सोयाबीन में 7000 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक सोयाबीन की कीमतों में आने वाले दिनों में अभी कुछ नरमी वाला रुझान देखने को मिल सकता है, जो सोयाबीन की कीमतों को नीचे में 5900 से लेकर 6000 तक लेके जा सकता है। लेकिन इन लेवल्स पर उनके मुताबिक घबराना नहीं है, निचले स्तर पर खरीदारी के मौके ढूंढने हैं और जनवरी के मध्य तक या फिर जनवरी के अंत तक, यानी कि जनवरी 2022 के अंत तक या फिर जनवरी 2022 के मध्य तक 7000 तक के भी लेवल सोयाबीन की कीमतों में अजय केडिया के मुताबिक देखने को मिल सकते हैं। तो उन स्तरों को हासिल करने के लिए सोयाबीन में वायदा बाजार में निचले स्तर पर खरीदारी में रहा जा सकता है।
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।